तो दोस्तों कि आपने भी अपने पैन कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करवाया और आपने पैमेंट भी कर दिये लेकिन यह प्रॉब्लम देखने को मिल रही है इनकरेक्ट पैमेंट डीटेल्स फ्रॉम बैंक तो गाईस अगर ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रही है दो सबसे पहले मुझा आपको बता दूँं कि आप अपने पैन कार्ड रो आधार कार्ड को लिंक करने के लिए आप गए होगे यह आपने खुद ने करा होगा दोस्तों तो आपर क्या हो रहा है कि यहां पर पैमेंट भी कड जाई और यहां पर बता यह रहा है कि इनकरेक्ट डीटेल फ्रॉम बैंक अब गाई इस प्रॉब्लम का सॉलुशन क्या है और यह प्रॉब्लम क्यों आई यह मैं बताएदा हूं कभी कभी क्या होता है कि जो हमारी पेमेंट डीटेल्स हो गाई इनकरेक्ट याने की कुछ मिसमैच हो जाती है और इस वज़े से यह प्रॉब्लम देखने को मिलती है दोस्तों तो इस प्रॉब्लम के लिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि स्टेटस विल बी अपडेटेड वंस दी करेक्ट डीटेल्स और रिसीवड फ्रॉम बैंक स्टेटस का मतलब यह की जो लि शd इस दिखाना है कि आपको आपको प्रॉब्लम बैंक से रिलेटेड इसलिए आपकी प्रॉब्लम बैंक होगी दोस्तों तो आपके यहां पर टेंशन नेंगी कोई जरूरत नहीं है आपको अपने बैंक में चले जाना होगा और यह दिखाना होगा तो वाइस वहां से वह कुछ